देखो, अभी के टाइम में क्या होता है कि अगर कोई आपके instagram पे पहली बार मैसेज करता है तो वो मैसेज आपको मैसेज रिक्वेस्ट में जाता है और वहाँ पे अगर आप अप्रूवल देते हैं तब आपको वो मेन चैट में आता है। या आप किसी से पहले से चैट करते हैं तो वो आपके पे मैसेज करेगा तो वो आपको नॉर्मल चैट में देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे ये चाहते हैं कि हम यहाँ पे इनका मैसेज क्लिक करके ना देखें या हम instagram को ओपन न करके ये जितना जो मैसेज मुझे भेजा गया है वो सब मैसेज को हम कहीं और देखें, तो अब आप ये काम भी कर सकते हैं, वो भी ईजी तरीके से। इससे होगा क्या कि अगले यूजर कुछ भी मैसेज करेगा तो वहाँ पे तो आप क्लिक करेंगे नहीं, तो यहाँ पे अगले यूजर को लगेगा कि ये तो instagram को ओपन ही नहीं करता है या ऑनलाइन ही नहीं आता है। लेकिन यहाँ पे आप उनका सारा मैसेज को आसानी से रीड कर सकते हैं और वो भी इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ आपको ये करके दिखाएंगे ताकि आपको पूरी तरह से ट्रस्ट हो पाए।
चल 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 चल। गाड़ी स्टार्ट कर।
तो अब आपको हम पूरा शुरू से प्रोसेस बताते हैं। तो यहाँ पे ये काम करने के लिए हम अपने instagram को ओपन कर लिए हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम मैसेज वाला ऑप्शन में जाते हैं और यहाँ पे एक और एग्जांपल यहाँ पे दे देते हैं। मान लीजिए कि ये यूजर हमको रील भेजा हुआ है या इसने कोई भी टेक्स्ट टाइप करके भेजेगा तो यहाँ पे ये मैसेज में इस तरह से आ जाएगा। लेकिन जैसे हम इस पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद अगले यूजर के पास सीन का मैसेज चला जाएगा या वहाँ पे उनको चैट में ब्लू टिक देखने को मिल जाएगा कि ये यूजर अभी ऑनलाइन है या हमने जो मैसेज किए हैं वो अगले यूजर ने देख लिया है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे हम किसी भी यूजर पे क्लिक न करें, मैसेज रिक्वेस्ट में जो भी मैसेज आया है हम उस पर भी क्लिक न करें और हमको पूरा मैसेज टेक्स्ट और वीडियो अलग से ही पता चल जाए, तो अब आप ये काम को आसानी से कर सकते हैं। तो वो कैसे, तो आपको यहाँ से क्या करना है कि instagram से आपको बैक आ जाना है या आपको रिफ्रेश कर देना है और रिफ्रेश करने के बाद आपको अपने फोन के स्क्रीन पे आना है और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है कि अपने फोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अभी जो ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे वही ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अगर मान लीजिए कि अभी हम जो ऑप्शन बोलेंगे वो आपको सेटिंग में ऊपर देखने को न मिले तो अभी सभी सेटिंग में ऊपर सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पे क्लिक करके आप सर्च भी कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम टॉपिक पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद अब आपको क्या करना है कि नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको सभी फोन के सेटिंग में यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का आपको इंटरफेस मिलेगा या हो सके आपके सेटिंग में ये ऑप्शन ऊपर नीचे देखने को मिले तो यहाँ पे आने के बाद आपको एक ऑप्शन को खोज लेना है, नोटिफिकेशन हिस्ट्री। मेरे सेटिंग में ऊपर ही देखने को मिल रहा है तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे सिंपल सा यूज नोटिफिकेशन हिस्ट्री का जो ऑप्शन है इसको आपको इनेबल कर देना है। जैसा आप इसको इनेबल कर देंगे तो होगा क्या कि जो भी आपके अकाउंट पे मैसेज करेगा वो सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और वो कैसे ये भी बता देते हैं। जैसे यहाँ पे हम दो instagram यूज करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम पहले वाला अकाउंट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो मेरा दूसरा अकाउंट है उस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हम दूसरे वाला अकाउंट में आ जाते हैं। ये मेरा दूसरे अकाउंट है तो हम इस पे आ गए और यहाँ पे आने के बाद हम मैसेज वाला ऑप्शन में आ जाते हैं और यहाँ पे हम कुछ भी टाइप कर देते हैं। एग्जाम्पल के लिए कुछ भी यहाँ पे हम टाइप करके भेज दिए और इतना करने के बाद अब हम आपको यहाँ से बैक आते हैं। बैक आने के बाद ये सारा कुछ को हम रिफ्रेश कर देते हैं और रिफ्रेश कर देने के बाद हम अपने दूसरा instagram को भी ओपन नहीं करेंगे। यहाँ पे वो मैसेज देखने के लिए आपको सेटिंग को ही ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सेम वही नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपल सा नोटिफिकेशन हिस्ट्री पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पे देख सकते हैं कि instagram की तरफ से कुछ नोटिफिकेशन आया हुआ है। अब क्या मैसेज है उसको देखने के लिए इस पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी हमने मैसेज भेजे है वो मुझे यहाँ पे देखने को मिल गई। तो सेम आप इसी तरह से प्रोसेस करके बिना ऐप को ओपन किए हुए आप सारे मैसेज को देख सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल PRP tech को सब्सक्राइब कर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।